एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। यहाँ पे दोस्तों आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, पूरे उत्तर प्रदेश से जिले वाइज जो वैकेंसी का डिटेल है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ कि आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं उस डिस्ट्रिक्ट का आपको कैसे देखना है कि टोटल कितने पद हैं, किस ग्राम पंचायत के अंतर्गत पद हैं और किस पे नहीं है, क्योंकि फॉर्म भरने से पहले ये आपको पता होना चाहिए कि आपके ग्राम पंचायत में या शहर में जहाँ भी आप रह रहे हो वहाँ पर भर्ती है या नहीं है। तो ऑल यूपी सभी जिलों का मैं आपको दिखाने वाला हूँ। आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था, तो फाइनली जो है वो जिले वाइज भर्ती आपकी निकाल दी गई है। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ फटाफट इसके नोटिफिकेशन की तरफ और दिखाता हूँ डिटेल में पूरे जिले वाइज क्रम वाइज पद। इस नोटिफिकेशन शुरू करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल की घंटी को प्रेस कर ले ताकि सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको भर्ती से रिलेटेड स्वतः मिलते रहें, आप मिस ना करें। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि सभी बहनों को इसका फ़ायदा मिल पाए, सभी को जानकारी हो पाए कि पूरे उत्तर प्रदेश से आंगनवाड़ी भर्ती शुरू हो चुकी है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं आंगनवाड़ी रिक्रूटमेंट 2024 गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश, ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। इस पे आपको कैसे आना है, इसका ऑफिशियल लिंक क्या है, वेबसाइट क्या है, मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं नीचे की तरफ ड्रैग करके हम आएंगे और यहाँ पे आपको देखने मिलेगा लेटेस्ट वैकेंसीज, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसीज। तो मैं सभी जिलों का आपको बताने वाला हूँ कि कहाँ पे कितने पद हैं, आपको ध्यान से देखना है। देखिए पहले नंबर पर आपको नज़र आ रहा होगा, ठीक है, आगरा आंगनवाड़ी वैकेंसी चार सौ बयासी पद है। अलीगढ़ के लिए बात करें तो दोस्तों चार सौ निन्यानवे पद है। अंबेडकर नगर के लिए बात करें तीन सौ पचास पद है। अमेठी के लिए दोस्तों बात करें चार सौ तिहत्तर पद है। अमरोहा के लिए बात करें एक सौ बयालीस है और औरैया के लिए दोस्तों बात करें तो तीन सौ उनतालीस पद है, ठीक है। ये जिले वाइज बता रहा हूँ मैं। अयोध्या के लिए बात करें दो सौ अठारह है। आजमगढ़ के लिए बात करें चार सौ अट्ठासी है। फिर यहाँ पे देख पा रहे बागपत के लिए एक सौ निन्यानवे है। बहराइच के लिए छः सौ छत्तीस है। और नीचे की तरफ चलेंगे, देखिए ग्राम पंचायत में कैसे देखना वो लास्ट में बताऊंगा, पहले जिले वाइज बता देता हूँ। फिर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बलिया का सतहत्तर है, बलरामपुर के लिए तीन सौ अट्ठासी पद है। आगे बात करें बांदा के लिए दो सौ सत्तर पद है, बाराबंकी के लिए चार सौ बीस पद है, ठीक है। बरेली के लिए बात करें दोस्तों तीन सौ उनतालीस पद है, बस्ती के लिए दो सौ अड़सठ पद है। भदोही के लिए बात करें एक सौ अट्ठावन पद है, बिजनौर के लिए पाँच सौ सात पद है। नीचे आना है, बदायूं के लिए बात करें पाँच सौ अड़तीस पद है, बुलंदशहर के लिए चार सौ सत्तावन पद है, चंदौली के लिए बात करें दो सौ इकतालीस पद है, चित्रकूट के लिए दो सौ तीस पद है, ठीक है। देवरिया के लिए बात करें दो सौ चौरानवे पद है, इटावा के लिए बात करें एक सौ उनहत्तर पद है। फिर इटावा आंगनवाड़ी देखिए ग्यारह पद है, फर्रुखाबाद के लिए दोस्तों एक सौ छियासठ पद है, फतेहपुर के लिए बात करें चार सौ छब्बीस है, फिरोजाबाद के लिए तीन सौ इकहत्तर है। फिर देखिए गौतम बुद्ध नगर की बात करें एक सौ छत्तीस है, गाजियाबाद के लिए दो सौ बारह है।
गाजीपुर आंगनवाड़ी वैकेंसी तीन सौ अट्ठानवे, गोंडा के लिए दो सौ उन्यासी पद है। गोरखपुर के लिए बात करें पाँच सौ उनचास पद है। हमीरपुर आंगनवाड़ी के लिए दोस्तों आपका एक सौ पैंसठ पद है, ठीक है। आगे बात करेंगे हापुड़ के लिए बात करें एक सौ इकतालीस पद है। हरदोई के लिए पाँच सौ नब्बे पद है। हाथरस की बात करें दोस्तों यहाँ पे एक सौ चौरानवे पद है। जालौन के लिए तीन सौ सत्रह पद है। तीन सौ तीस पद यहाँ पे जौनपुर के लिए है। झांसी के लिए तीन सौ ग्यारह पद है। कन्नौज की बात करें यहाँ पे एक सौ चौंसठ पद है। कानपुर देहात के लिए दो सौ छप्पन पद है। कानपुर नगर के लिए दो तीन सौ इकहत्तर है। कासगंज के लिए दोस्तों तीन सौ तेईस पद है। फिर यहाँ पे बात करें कौशाम्बी के लिए दो सौ ग्यारह पद है। चार सौ सत्तासी पद दोस्तों खीरी के लिए है। फिर बात करें कुशीनगर के लिए दो सौ पचासी पद है। ललितपुर के लिए एक सौ छाछठ पद है। फिर लखनऊ के लिए बात करें पाँच सौ सड़सठ पद है। महाराजगंज के लिए तीन सौ आठ पद है। महोबा के लिए बात करें एक सौ तिरसठ पद है। मथुरा के लिए तीन सौ चौंतीस पद है। मऊ के लिए बात करें दो सौ आठ पद है। मेरठ के लिए दो सौ अट्ठानवे पद है। मिर्जापुर के लिए बात करें तीन सौ तेरह पद है। मुरादाबाद के लिए एक सौ चार पद है। दो सौ पंचानवे पद मुजफ्फरनगर के लिए, पीलीभीत के लिए दो सौ दस पद है। प्रतापगढ़ के लिए बात करें चार सौ तिरालीस है। प्रयागराज के लिए पाँच सौ सोलह पद है। रायबरेली के लिए तीन सौ अठहत्तर है। रामपुर के लिए तीन सौ इक्यासी पद है। सहारनपुर के लिए चार सौ चौंसठ पद है। संभल के लिए चार सौ छिहत्तर पद है। संत कबीर नगर के लिए दो सौ पचपन है। शाहजहाँपुर के लिए तीन सौ सतहत्तर है। शामली के लिए एक सौ अट्ठारह है। नीचे बात करेंगे श्रावस्ती के लिए दो सौ चौरानवे है। सिद्धार्थनगर के लिए तीन सौ पैंसठ है। फिर यहाँ पे देखिए सीतापुर की बात करें दोस्तों दो सौ बीस पोस्ट है, ठीक है। और नीचे की तरफ बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे देखिए सोनभद्र के लिए पाँच सौ तिरानवे पद है। सुल्तानपुर चार सौ पंद्रह, उन्नाव छः सौ एक पद है। नीचे बात करेंगे वाराणसी के लिए तीन सौ बत्तीस पद है। ये दोस्तों आपके जिले वाइज पद हैं, जहाँ जहाँ से वैकेंसी आनी है और यही वैकेंसी आपकी आनी है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रहे, अभी जो वैकेंसी जारी की गई वो दो जगह की फाइनली जारी हुई है। एक तो आपकी मैंने सुबह ही बताया आपको कौशाम्बी, जिसने नहीं देखा वो कौशाम्बी का नोटिफिकेशन देख सकता है, उसका सेल्फ मैंने एक वीडियो बना के बता दिया है। दूसरा मुजफ्फरनगर, ठीक है। अच्छा देखिए जो वैकेंसी है वो आपकी दो चार दिन में हर ज़िले के फॉर्म शुरू हो जाएंगे। वैकेंसी तो यही होने वाली जो मैंने आपको दिखाया। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मुजफ्फरनगर आंगनवाड़ी भर्ती एक चार दो हज़ार चौबीस से लास्ट डेट है। अगर नोटिफिकेशन देखना तो इस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे इसका जो पूरा नोटिफिकेशन है मुजफ्फरनगर का वो डाउनलोड हो जाएगा। थोड़ा सा वेट करेंगे, मैं आपको डिटेल में दिखाने वाला हूँ। हर ज़िले के लिए यही क्वालिफिकेशन चाहिए, यही डॉक्यूमेंट चाहिए फॉर्म भरने के लिए। बस फॉर्म जो ऑनलाइन फॉर्म है वो डेट आगे पीछे हो सकती है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दस मार्च, ठीक है, दो हज़ार चौबीस का मुजफ्फरनगर से जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको जानना ये ज़रूरी है कि आपके जो पद है वो कहाँ कहाँ से हैं। अब देखिए बघरा ग्रामीण से बीस पद है, बुढ़ाना ग्रामीण से उनतीस है, चरथावल से पंद्रह है, जानसठ से सड़सठ है, खतौली से बीस है, मोरना से बत्तीस है, पुरकाजी से पचपन है और मुजफ्फरनगर शहर ये शहरी से है ग्यारह है, मुजफ्फरनगर सदर ग्रामीण से अट्ठाईस है, शाहपुर ग्रामीण से दस, टोटल दो सौ पद हैं, ये आपके मुजफ्फरनगर। तो जो आपके देखिए ऑनलाइन फॉर्म है अभी सिर्फ दो ज़िले के शुरू हुए हैं। एक तो आपका हो गया कौशाम्बी, ठीक है, ध्यान से आप समझ लीजिए, बाकी धीरे धीरे सभी के शुरू हो जाएंगे। और दूसरा है आपका मुजफ्फरनगर, ठीक है। दो जिलों की जो वैकेंसी के ऑनलाइन फॉर्म है वो शुरू हो गए हैं, बाकी जिलों के धीरे धीरे शुरू होंगे, ठीक है। एज की देखिए बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक एक दो हज़ार चौबीस से अठारह, अधिकतम पैंतीस साल। शैक्षिक योग्यता दोस्तों इंटरमीडिएट आपका होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा आप उसी ग्राम सभा की रहने वाली हो जहाँ के लिए अप्लाई कर रही हैं। आय जात निवास आपको तीनों डॉक्यूमेंट बनवा लेना है, अभी भी टाइम है, आप बनवा सकते हैं अगर आपके पास नहीं है। यहाँ पे देखिए एक अप्रैल 2024 लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, क्लियर हो गया। नीचे आना है, अभी मैं दिखाऊंगा कि फॉर्म आपको भरना कहाँ से है, ठीक है। ये हो गया आपका मुजफ्फरनगर का, बैक आना है। अब देखिए डिटेल मैंने आपको दिखा दी है, फॉर्म आपको कैसे फॉर्म भरने के लिए मैं आपको बताता हूँ करना क्या है। यहाँ पे देखिए तीन लाइन नज़र आ रही है, इसको हमको इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं रजिस्टर्ड का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, इस रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन पे हमको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करना, देखिए यहाँ से फॉर्म आपके शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना नाम भरना है, पिता का नाम भरना है, किस ज़िले से आप फॉर्म भर रहे हैं यहाँ पे सेलेक्ट करना। देखिए अभी सिर्फ मुजफ्फरनगर शुरू हुआ है, मुजफ्फरनगर यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जिस भी ज़िले का शुरू होगा वो यहाँ पे शो कर जाएगा, ठीक है। आप जिस भी ज़िले के रहने वाले हैं यहाँ पे आपको आके चेक कर लेना है। अगर आप कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, कोई डाउट है तो आप कमेंट मेंशन कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको मुझसे डायरेक्टली बातचीत करना है तो दोस्तों जो आपका इंस्टाग्राम का लिंक है वो आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप इंस्टाग्राम मेरा ज्वाइन करके मुझसे डायरेक्टली भी बातचीत कर सकते हैं, जो प्रॉब्लम है वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर, आधार नंबर, अपना ईमेल आईडी डालना है, ठीक है। कैप्चा यहाँ पे दोस्तों फिल करना है और यहाँ पे दोस्तों रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करेंगे, ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल देंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए लॉगिन करने वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, फॉर्म आपको यहीं से भरना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से डैशबोर्ड नज़र आएगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसको डेस्कटॉप साइट पे ओपन कर देता हूँ ताकि सही से दिखाई दे। <coughs> थोड़ा सा वेट करेंगे दोस्तों। यहाँ पे देखिए फ़ोन में दिक्कत कर रहा है, ये देखिए यहाँ पे। अभी अगर यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन के लिए देखिए क्या करना है, मोबाइल नंबर डालना है, कैप्चा डालना है, ओटीपी जाएगा, फिलअप करना है। लॉगिन वाले पे क्लिक कर रहे हैं, लॉगिन करके आपको फॉर्म भरना है। ये इसकी वेबसाइट है। अच्छा, ये जो वेबसाइट में आपको आना कैसे है चलिए मैं बता देता हूँ। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, लेकिन मैं एक बार बता दे रहा हूँ, बहुत से दोस्त भाई बहन परेशान भी होंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के लिए। थोड़ा सा आपको क्या करना है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में आने के लिए टाइप करना है यूपी। जैसे मैं बिल्कुल टाइप कर रहा हूँ आपको ऐसे ही देखिए टाइप करना है, थोड़ा सा बने रहना है आपको। यहाँ पे इन लगाना है, कोई भी स्पेस आपको बीच में नहीं देना है। UP Anganwadi bharti पूरा एक साथ लिखना है, ठीक है। और डॉट इन इतना लिखने के बाद सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे देखिए इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की, वो आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी।
तो अभी तक जो भी प्रक्रियाएं हैं, जहां जहां तक का, का फॉर्म आया है मैंने आपको बता दी है। हाँ, वैकेंसी देखिए दोस्तों, यही आपकी होने वाली है। कहाँ कहाँ से मान लीजिए किसी भी ज़िले का देखना, चलिए मैं आपको थोड़ा सा प्रयागराज का ही दिखा देता हूँ। प्रयागराज वाले ऑप्शन पे दोस्तों हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। इस तरह से जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे, देखिए फिर से ओपन होगा, ठीक है। अब यहाँ पे वैकेंसी कहाँ कहाँ से निकलेगी, देखिए बहादुरपुर से छब्बीस, बहारिया से बीस, चाका से उनतीस, सिटी वन से दोस्तों आपकी इकहत्तर, सिटी टू से सत्तावन, फिर यहाँ पे देखिए धानुपुर से दस, हड़िया से पंद्रह, होलागढ़ से चार, जसरा से आपकी अट्ठावन, करछना से चौदह। दो नंबर वाले पेज पे क्लिक करेंगे, अगर और होगी तो आपकी शो हो जाएगी, जी बिल्कुल है। अभी आगे देखिए यहाँ पे, फिर यहाँ पे देखिए कौड़िहारा से पाँच, फिर हरिहर से कौरिहार से चौबीस, कोरांव से उन्नीस, मांडा से दोस्तों आपका आठ है, मऊआइमा से दस, मेजस चौंतीस, फूलपुर से चौदह, और यहाँ पे देखिए प्रतापपुर से तेरह, सैदाबाद से पंद्रह, शंकरगढ़ से अठारह। तीन नंबर वाले पे फिर से क्लिक करेंगे, देखते हैं। और यहाँ पे दोस्तों सोरांव से चौदह, उर्वा से आठ। तो इस तरह से आप जिस भी ज़िले के रहने वाले हैं देख पाएंगे कहाँ कहाँ से आपकी वैकेंसी आना है। इस तरह से आप देख सकते हो। मैंने आपका जो है एक ज़िले का दिखा दिया है, तो आप इसी तरह घर बैठे हर ज़िले के दोस्तों देख सकते हैं। कोई दिक्कत प्रॉब्लम है किसी भी प्रकार की, किसी भी बहन को कुछ भी नहीं समझ में आता, तो जैसा कि मैंने बताया है कि इंस्टाग्राम का जो आपका लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप वो ज्वाइन करके मुझसे डायरेक्टली बातचीत कर सकते हैं। चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको भर्ती से रिलेटेड घर बैठे मिलते रहे, आप मिस ना करो। अब इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।